Well, in this video we are going to study about weightlessness. So this is article number 8.12 of NCERT. तो weightlessness के कॉन्सेप्ट को समझने से पहले हमें सबसे पहले वेट के कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा कि बेसिकली वेट क्या चीज़ होती है। तो हम आपको यहाँ से समझाते हैं एनसीईआरटी की बुक से कि जो वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट क्या चीज़ है। Weight of an object is the force with which the earth attracted. किसी ऑब्जेक्ट का जो वेट होता है वो वो फोर्स होता है जिससे अर्थ उसको अट्रैक्ट करती है। आप डायग्राम से समझने की कोशिश करें। ये रहा अर्थ और इसके ऊपर कोई एक ऑब्जेक्ट है, ये रहा एक object having spherical in shape. अब ये देखिए, ये अर्थ का सेंटर और ये ऑब्जेक्ट का सेंटर, ये है mass of the earth and this is mass of the object. अब हम इस पर यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन लगाते हैं, तो जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा अर्थ जो ऑब्जेक्ट पर लगाएगी वो होगा G mass of the earth mass of the object divided by square of the distance between the two. तो ये स्मॉल आर आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं इसके साथ। हम जानते हैं इसको हम इक्वेशन नंबर वन लिखते हैं। देखिए, we know that G is equal to G M upon R square, this is equation number two. From equation one and two, from equation, ये देखिए वन एंड इक्वेशन टू, आप जरा इसको रखें तो आप ये देखेंगे F is equal to M time G, ये इक्वेशन नंबर थ्री हो गया। और आप जानते हो कि इसी को हम वेट कहते हैं। तो वेट बेसिकली क्या हुआ? वेट हुआ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। ये की क्या चीज़ थी? This was the force of attraction on the object by the earth and this is termed as weight. तो वेट की डेफिनेशन हमारी बिल्कुल क्लियर होगी। अब हम WEIGHTLESSNESS की ओर स्टेप वाइज चलने की कोशिश करते हैं। देखिए, जब आप एक ऑब्जेक्ट को सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर रखते हैं, सरफेस के अर्थ के ऊपर आप होते हैं, कोई मोबाइल है, टेलीफोन है, बस है, ट्रक है, कार है, उसको हम वे करते हैं, हम उसका वेट मापते हैं, भार मापते हैं। तो बेसिकली वो भार क्या होता है? वो बेसिकली भार क्या होता है? It is a reaction force by the surface of the earth. ये वो रिएक्शन फोर्स होता है जो अर्थ ऑब्जेक्ट के ऊपर लगाती है इन द ऑपोजिट डायरेक्शन। देखिए, अर्थ जो है वो इस फोर्स से एक ऑब्जेक्ट को अपनी ओर खींच रही है, बट ये जो ऑब्जेक्ट है वो जब सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर होता है तो अर्थ का जो सरफेस है इसके ऊपर एक रिएक्शन फोर्स लगाता है and this is completely equivalent to M G. यही वो उसका वेट बन जाता है। उदाहरण के लिए हम बात करते हैं, देखिए आपके पास कोई एक एक स्प्रिंग बैलेंस है, उसको आपने एक छत के साथ लटकाया हुआ है और उसके साथ कोई मास एम लटकाया है। ज़रा ध्यान से समझने की कोशिश करना, बात बहुत अच्छे तरीके से समझ आएगी। तो इस टाइम इस मास का जो वेट होगा वो नीचे की ओर होगा। हम कह सकते हैं कि W is equal to M G हो जाएगा। यदि आपने इस स्प्रिंग बैलेंस के साथ एक मीटर अटैच किया हुआ है तो फॉर एग्जांपल ये इसके ऊपर जो फोर्स लगाएगा वो रिएक्शन फोर्स को मापेगा। मैं लिख सकता हूँ कि जो रिएक्शन फोर्स होगा वो ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा and this reaction force is equal to M G. और यही इस मास एम का वेट ये जो आपका मीटर है स्प्रिंग बैलेंस में ये रिकॉर्ड करके बताएगा। फॉर एग्जाम्पल एक अनदर एग्जाम्पल हम आपको देते हैं। यदि इसी तरीके से कोई एक बच्चा जो है वो छत के साथ रस्सी लटकी हुई है और रस्सी के साथ ऐसे कोई बच्चा नीचे की ओर लटका हुआ है तो उसका जो वेट आएगा यहाँ वो डब्ल्यू क्या आ जाएगा, एम जी आएगा। यदि फॉर एग्जांपल कि इस रस्सी को यहाँ से हम काट देते हैं तो आपका जो यहाँ मीटर है मापने के लिए लगाया हुआ है वो वेट को ज़ीरो बताएगा। और यदि मान लो आप एक स्प्रिंग बैलेंस के साथ ऊपर से वो हुक से छूट जाता है और वो नीचे गिर जाता है, स्प्रिंग बैलेंस भी गिर जाता है और बच्चा भी गिर जाता है, तो उसका वेट क्या आएगा, ज़ीरो आ जाएगा। स्प्रिंग बैलेंस जो है वो उसका वेट ज़ीरो शो करेगा। इस कंडीशन को हम बोलते हैं weightlessness, weightlessness, because there is nothing else in जो ऑपोजिट डायरेक्शन में जो हमने कहा कि रिएक्शन फोर्स खत्म हो जाएगा, इस एंड के ऊपर रिएक्शन फोर्स लगना खत्म हो जाएगा क्योंकि ऊपर का एंड फ्री हो जाएगा, and this condition is the and the condition of weightlessness. इसको थोड़ा मैथमेटिकली यदि हम समझने की कोशिश करें, फॉर एग्जांपल हमारे पास एक लिफ्ट है और लिफ्ट के अंदर एक बच्चा है और उसका मास एम है, तो उसका यदि मास एम है तो उसका वेट जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा। फॉर एग्जांपल कि ये जो लिफ्ट है वो ऊपर किसी एक्सेलरेशन ए से जा रही है, तो वो तभी जा सकती है यदि इस लिफ्ट का ऊपर जो फोर्स है वो वेट से ज़्यादा होगा। तो इसकी इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होनी चाहिए, force on the lift minus M G is equal to mass time acceleration. तो force on the lift is equal to M A plus M G. आप एम को कॉमन ले लीजिए और ये आ जाएगा ए प्लस जी। आप क्या देख रहे हैं, आप ये देख रहे हैं शुरू में जब आप लिफ्ट के बाहर थे तो आपका जो वेट था W, W that was equal to only M G, but जैसे लिफ्ट ऊपर की ओर जा रही है तो आप देखो आपका वेट जो है वो इंक्रीज हो चुका है। दूसरा केस हम करते हैं, यदि मान लो यही लिफ्ट नीचे की ओर आती है, ये देखिए आप लिफ्ट में खड़े हैं, You are standing in the lift and this lift is coming downward. आपका मास m है तो आपका वेट जो है वो W is equal to M G, it will in downward direction. So as your lift is coming downward with an acceleration a, how is this possible? जो लिफ्ट का सरफेस है वो आदमी के पैरों के ऊपर ऊपर की ओर ही फोर्स लगाएगा, बट अब इसकी इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होनी चाहिए? ये नीचे की ओर तभी आ सकती है यदि नीचे को आने वाला फोर्स ज़्यादा होगा, ऊपर को लगने वाला फोर्स कम होगा। तो इसकी इक्वेशन ऑफ मोशन क्या हो सकती है? वो हो जाएगी M G minus force by the lift is equal to mass time acceleration. Force, ये भी फोर्स है, ये भी फोर्स है, तो force is equal to force ही होगा। तो हम यहाँ इक्वेशन बनाएँ, हमारे पास क्या आ जाएगा? F force on the lift is equal to, इसको ले लीजिए आप, this is M G minus M A, और एम यहाँ से कॉमन आ जाएगा जी माइनस ए। सो आप क्या देख रहे हैं कि जो वेट है आदमी का, जो लिफ्ट में है उसका जो वेट है वो डिक्रीज हो जाएगा। उदाहरण के लिए देखिए, यदि मान लो इस लिफ्ट को यहाँ से काट दिया जाता है, इसकी जो स्ट्रिंग है वो टूट जाती है, बट will happen then, जो ए है for free fall, for free fall, free fall के केस में क्या होगा, स्ट्रिंग ऊपर से कट जाएगी, जो लिफ्ट की रस्सी टूट जाएगी, तो लिफ्ट नीचे फ्री फॉल के केस में चली जाएगी और वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ जाएगी और उसका एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, जी हो जाएगा। तो इसके अंदर जो आ, कोई भी व्यक्ति इसके अंदर खड़ा है उसका भी एक्सेलरेशन जी हो जाएगा। तो उसका वेट कितना आना चाहिए, this is weight in the lift is equal to M और यहाँ G minus G, so it is equal to zero. So this is the condition of weightlessness. So इसी कॉन्सेप्ट के बेस के ऊपर हम WEIGHTLESSNESS को समझने की कोशिश करते हैं कि सैटेलाइट में WEIGHTLESSNESS की कंडीशन कैसे क्रिएट होती है। चलिए अगले पेज पर देखिए, ये रहा अर्थ और ये रहा सैटेलाइट जो अर्थ के किनारे रिवॉल्व कर रहा है, और इस सैटेलाइट का जो हर पार्ट है वो toward the, it is accelerating toward the centre of earth with acceleration G. वो जी एक्सेलरेशन से उसका सैटेलाइट का हर part toward the centre of earth की ओर खींचा चला जा रहा है। क्यों? क्योंकि इसको कोई रिएक्शन फोर्स करने के लिए इधर कोई चीज़ नहीं है जिसके साथ आपने सैटेलाइट को बांध के रखा हुआ है। सो ये फ्री फॉल की कंडीशन है। जैसे हमने टूटी हुई स्ट्रिंग की बात की थी, बच्चा नीचे गिर जाएगा या स्प्रिंग बैलेंस ऊपर से छत से छूट जाएगा तो A is equal to G हो जाएगा। So every part of the satellite is moving toward the center of earth with certain acceleration, that is acceleration due to gravity g, right? गौर से देखिए, अब हम बात करते हैं मैन्ड सैटेलाइट की। मैन्ड सैटेलाइट का मतलब यदि इस सैटेलाइट के अंदर साइंटिस्ट भी हैं तो वो क्या होगा। इस केस में क्या होने वाला है जी, आप यहाँ देखिए, जो फोर्स ऑन द सैटेलाइट होगा वो क्या होगा, F S is equal to M into G minus A. अब ये जो साइंटिस्ट इसके बीच में काम कर रहे हैं वो फ्री फॉल की सिचुएशन में है। तो जैसे आपका satellite it is coming down toward the center of earth with an acceleration g, so these scientists or inside the satellite also have an acceleration g, a is equal to g. So the resultant, uh, आपके पास फोर्स क्या आ जाएगा, F S is equal to m into g minus g, that is equal to 0, which leads to weightlessness. So देखिए इसमें जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगा उसमें, अ, जो वर्टिकल कंपोनेंट है that is very important, but जैसे ही सैटेलाइट अर्थ के किनारे रिवॉल्व करता है it always directed toward the center of the earth. So all the directions are the same and the direction horizontal and vertical component has no significance at all in this case. So this is all about the weightlessness, how weightlessness, uh, uh, is felt by the scientists those are working inside the satellite. I hope that you have enjoyed this topic. Thank you very much.